Exercise 7.2 question number 8। पिछले वीडियो में सेवेंथ क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया है। अगर आपको कोई डाउट हो रहा है उस क्वेश्चन में तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा ईमेल आईडी दिया हुआ है, आप मेरे को ईमेल से कांटेक्ट कर लीजिए तो मैं आपके डाउट को क्लियर कर दूंगा। तो एट्थ क्वेश्चन देखते हैं। एट्थ क्वेश्चन में दिया हुआ है draw a rough sketch of two triangles such that they have five pairs of congruent parts but still the triangles are not congruent. अभी तक हम पढ़ते आए हैं कि दो ट्राइंगल अगर आपस में कॉन्गरेंट हैं तो सिर्फ चार ऐसे रूल हैं या चार ऐसे क्राइटेरिया हैं जिसके बेस पे हम ये बोल सकते हैं कि दोनों ट्राइंगल आपस में कॉन्गरेंट हैं। या तो उसके तीनों साइड्स इक्वल होंगे, या फिर उसके दो साइड इक्वल होंगे और उनके दोनों साइड के बीच का जो एंगल है वो भी इक्वल होगा तो भी कॉन्गरेंट होंगे, या फिर दो एंगल इक्वल होंगे दोनों ट्राइंगल के और उन दोनों एंगल के बीच का जो साइड है वो भी दोनों ट्राइंगल में इक्वल होगा तो भी वो कॉन्गरेंट होंगे। या तीसरा चौथा जो ऑप्शन है वो सिर्फ राइट एंगल ट्राइंगल के लिए होता है कि आर एच एस अगर इक्वल हो गए तो वो राइट एंगल, तो वो दोनों आपस में कॉन्गरेंट होंगे। अब हमको इस क्वेश्चन में दो ऐसे ट्राइंगल बनाना है, रफ डायग्राम बनाना है कि दोनों ट्राइंगल में पांच कॉन्गरेंट पार्ट्स होना चाहिए, यानी कि पांच पार्ट्स आपस में करस्पॉन्डिंग होने चाहिए। एंगल करस्पॉन्डिंग पार्ट्स क्या होते हैं, या तो एंगल होगा या साइड्स होगा, दोनों मिला के पांच पार्ट्स जो है करस्पॉन्डिंग होने चाहिए, लेकिन उसके बावजूद दो ट्राइंगल आपस में कॉन्गरेंट नहीं है। ठीक है, दो ट्राइंगल आपस में कॉन्गरेंट नहीं होंगे, ऐसा इस क्वेश्चन में बोल रहा है। तो एक रफ स्केच बनाना है हमको दो ट्राइंगल जो आपस में कॉन्गरेंट नहीं है, लेकिन उसके पांच जो पार्ट्स हैं सीपीसीटी के तहत पांच पार्ट्स जो है वो आपस में करस्पॉन्डिंग है। तो चलिए इस क्वेश्चन को वाइट बोर्ड में अच्छे से समझते हैं। तो इस क्वेश्चन में क्या करना है, सबसे पहले काम करते हैं अपन, एक रफ डायग्राम बनाते हैं एक ट्राइंगल का। ठीक है, ये सपोज ये समझ लीजिए एक डायग्राम है इस तरह का। ठीक है, ये एक ट्राइंगल है। अब इस ट्राइंगल में सपोज इसका नाम है ए बी सी, इसका मेजरमेंट है, ये वाला साइड फोर सेंटीमीटर का है, ये वाला साइड सिक्स सेंटीमीटर का है, और सपोज़ इसको ले लेते हैं नाइन सेंटीमीटर का। अब हमको करना क्या है, एक और डायग्राम बनाना है, रफ डायग्राम, जो कि इस ट्राइंगल का कॉन्गरेंट ट्राइंगल नहीं होना चाहिए, लेकिन इसके जो पार्ट्स हैं पांच ऐसे पार्ट्स होना चाहिए जो कॉन्गरेंट पार्ट्स हो या फिर करस्पॉन्डिंग हो इस ट्राइंगल के। तो उसके लिए एक ट्रिक है, आपको क्या करना है, इसके जितने भी मेजरमेंट्स दिए हुए हैं उनको साइड्स के जो मेजरमेंट है उनको 1.5 से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। अब सपोज 4 सेंटीमीटर को 1.5 से मल्टीप्लाई करते हैं अपन, ठीक है, तो कितना होगा 1.5 इंटू फोर, ये हो जाएगा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर वन ज़ा फोर और प्लस टू सिक्स, ये हो गया सिक्स सेंटीमीटर। यानी कि ये वाला जो साइड होगा ये बढ़ जाएगा सिक्स सेंटीमीटर के लिए। अगर सिक्स को 1.5 से मल्टीप्लाई करते हैं, 1.5 इंटू सिक्स, ये हो गया फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, सिक्स वन ज़ा सिक्स प्लस थ्री नाइन, पॉइंट यहाँ आ गया, यानी कि ये साइड हो जाएगा नाइन सेंटीमीटर का, तो ये साइड भी बढ़ गया। अब इस साइड के ऊपर आते हैं, इसको भी अगर 1.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो गया नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, वन नाइन ज़ा नाइन प्लस फोर थर्टीन, पॉइंट यहाँ, तो ये जो लेंथ होगा ये होगा थर्टीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। इसको नाम दे देते हैं पी क्यू आर। अब हम ऐसा किए क्यों हैं? क्वेश्चन में हमको एक कंडीशन दिया है, क्या कि ये दोनों ट्राइंगल के जो पांच पार्ट्स हैं वो आपस में कॉन्गरेंट है या फिर करस्पॉन्डिंग है, लेकिन उसके बावजूद दो ट्राइंगल आपस में कॉन्गरेंट नहीं है, ऐसे हमको ड्रॉ करना है। तो वैसे बहुत सारे आप दूसरा कोई पैरामीटर्स लेके या दूसरे कोई मेजरमेंट लेके भी आप कर सकते हो। मैं इसलिए लिया हूँ क्योंकि 1.5 जो है इससे अगर आप दो साइड को मल्टीप्लाई करोगे तो इस ट्राइंगल में दो ऐसे साइड मिल जाएंगे आपको जो इस ट्राइंगल के दो साइड से मैच कर रहे हो, लेकिन तीसरा साइड जो है वो मैच नहीं करेगा, ठीक है। तो आप देखते हैं इसमें करस्पॉन्डिंग पार्ट्स कौन-कौन से हैं। सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पर हम किसी भी ट्राइंगल का अगर लेंथ बढ़ा देते हैं तो उसके एंगल में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। आप एक फ़ोटो खींच लो अपने मोबाइल से किसी ट्राइंगल का, ठीक है। अब इस ट्राइंगल को आप अपने स्मार्टफोन में जूम कर लो, तो जूम करोगे तो क्या होगा, ये ट्राइंगल बड़ा होने लगेगा, ठीक है। और जूम करोगे ट्राइंगल और बड़ा हो जाएगा, और जूम करोगे ट्राइंगल और बड़ा हो जाएगा। लेकिन जब आप जो उसका ओरिजिनल पिक्चर देख रहे हो उसमें अगर ये वाला मेजरमेंट 45 डिग्री दिया है तो ये मेजरमेंट भी 45 डिग्री ही रहेगा, और ज़्यादा बड़ा करने पर भी, ज़्यादा जूम करने पर भी ये मेजरमेंट 45 डिग्री ही रहेगा। चेंज क्या होगा, सिर्फ उसके जो साइड्स हैं उसका लेंथ बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इससे एक चीज़ समझ में आ गया आपको कि अगर किसी भी ट्राइंगल का लेंथ बढ़ाया जाए तो ज़रूरी नहीं है कि उसके जो एंगल्स हैं उनका मेजरमेंट भी बढ़ जाएगा, एंगल का मेजरमेंट सेम रहेगा। यहाँ पर अगर 45 आ रहा है तो यहाँ भी 45 आएगा, यहाँ भी 45 आएगा। यहाँ अगर 30 डिग्री का मेजरमेंट है तो यहाँ भी 30 डिग्री हो जाएगा, यहाँ पर भी 30 डिग्री रहेगा। इन तीनों ट्राइंगल में चेंज क्या हो रहा है, जब यहाँ से इसको जूम किए थोड़ा सा तो इसका तीनों लेंथ बढ़ गया, फिर इसको और जूम किए तो लेंथ और बढ़ गया, लेकिन एंगल का मेजरमेंट सेम है। तो अब देखते हैं यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ए बी जो है दूसरे ट्राइंगल के पी आर के इक्वल है। लिख लेते हैं, मार्किंग कर लेते हैं, ये ए बी पी आर के इक्वल है, A B is equals to P R, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा है बी सी यहाँ पर 9 सेंटीमीटर का है और यहाँ पर क्यू पी 9 सेंटीमीटर का है या पी क्यू 9 सेंटीमीटर का है। तो ये और ये मार्किंग कर लिए, B C is equals to P Q. लेकिन जो तीसरा साइड है वो इसमें इक्वल नहीं है। यहाँ पर ये तीसरा साइड 13.5 सेंटीमीटर का है और यहाँ पर 4 सेंटीमीटर का है, ठीक है। तो ये 4 सेंटीमीटर का है, 13.5 सेंटीमीटर तीसरा साइड इक्वल नहीं है। आप चाहो तो लिख सकते हो A C is not equals to Q R, ठीक है। अब एंगल देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल दे चुका हूँ कि अगर आप किसी फ़ोटो को अपने मोबाइल फ़ोन में जूम करते जाओगे तो उसका एंगल का मेजरमेंट चेंज नहीं होता, सिर्फ उसके साइज़ बड़े दिखेंगे आपको, लेकिन एंगल का मेजरमेंट सेम ही रहेगा। तो यहाँ पर भी एंगल ए जो है एंगल पी के इक्वल रहेगा, जितना मेजरमेंट एंगल ए का रहेगा उतना ही मेजरमेंट एंगल पी का भी होगा। Angle A is equals to angle P. Angle B का मेजरमेंट जितना रहेगा एंगल क्यू का मेजरमेंट भी उतना ही रहेगा, ठीक है। ये दोनों एंगल भी equal, angle B is equals to angle Q. Angle C और एंगल आर ये भी आपस में इक्वल होंगे, इनका भी मेजरमेंट चेंज नहीं होगा। आप मार्किंग को देखते जाओ, पहले वाले एंगल में आप सिंगल मार्किंग दे सकते हो, दूसरे वाले एंगल में आप डबल मार्किंग दे सकते हो, तीसरे वाले एंगल में ट्रिपल मार्किंग। इसका मतलब क्या है, ये सी जो है क्यू आर के इक्वल है, बी जो है क्यू के इक्वल है और ए जो है पी के इक्वल है। तो अब सी को लिख लेते हैं, एंगल सी जो है वो एंगल आर के इक्वल है। अब स्टार्ट चैप्टर के स्टार्टिंग में हम देख चुके हैं कि जब दो साइड्स आपस में इक्वल होते हैं तो उनको ये बोला जा सकता है कि ये दोनों साइड्स आपस में करस्पॉन्डिंग है, ठीक है। और अगर दो एंगल आपस में इक्वल है तो अपन ये बोल सकते हैं कि दोनों एंगल आपस में करस्पॉन्डिंग है। इसका जो तीसरा साइड है और इसका जो तीसरा साइड है ये दोनों आपस में इक्वल नहीं है। अब आप यहाँ पर अप्लाई करके देखो, ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व हो चुका है, ठीक है। हमको सिर्फ ये रफ डायग्राम बनाना था, आप इतने इतने मेजरमेंट का रफ डायग्राम बना दोगे तो क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। ये दोनों ट्राइंगल आपस में कॉन्ग्रेंट नहीं है, कैसे चेक करते हैं। कॉन्ग्रेंट होने के लिए हमारे पास चार रूल है। सबसे पहला है एस एस एस, यानी कि दो ट्राइंगल के अगर तीनों साइड्स आपस में इक्वल हो जाते हैं तो वो ट्राइंगल, दोनों ट्राइंगल आपस में कॉन्ग्रेंट होते हैं। यहाँ पर सिर्फ दो साइड इक्वल है, तीसरा साइड इक्वल नहीं है, इसका मतलब ये रूल अप्लाई नहीं हो रहा है। दूसरा होता है एस ए एस, यानी कि किसी भी ट्राइंगल में दो साइड्स इक्वल हैं और उनके बीच का जो एंगल है वो भी इक्वल है, तब वो दोनों साइड आपस में, दोनों ट्राइंगल आपस में कॉन्ग्रेंट होते हैं। यहाँ देखो दो साइड जो इक्वल है वो ए बी पी आर के इक्वल है, ठीक है, और बी सी जो है बी सी पी क्यू के इक्वल है, ठीक है, यानी कि ये वाला साइड और ये वाला साइड इक्वल है। तो इसके लिए क्या ज़रूरी है कि इस ट्राइंगल में भी ये वाला साइड और ये वाला साइड इक्वल हो और उनके बीच का जो एंगल है वो इक्वल होना चाहिए। यहाँ पर देखो ये वाला साइड और ये वाला साइड इक्वल है और इसके एंगल का मेजरमेंट इस एंगल के मेजरमेंट से अलग है, ठीक है। ये जो एंगल का मेजरमेंट है और ये एंगल का मेजरमेंट अलग-अलग है। हम लोग पढ़ चुके हैं कि दो साइड जब इक्वल होते हैं तो उनके एंगल बीच का जो एंगल होता है उसका मेजरमेंट सेम होना चाहिए। ये मैटर नहीं करता कि वो एंगल यहाँ बन रहा है कि यहाँ बन रहा है कि यहाँ बन रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखो इन दोनों साइड के बीच का मेजरमेंट ये है और इन दोनों के साइड के बीच का एंगल का मेजरमेंट ये है। तो ये एंगल और ये एंगल अलग-अलग है क्योंकि ये एंगल ए के इक्वल है, ठीक है, बी के इक्वल टू क्यू है, तो ये भी अप्लाई नहीं होता है। च-, तीसरा जो रूल है वो है ए एस ए। इसका मतलब अगर दो ट्राइंगल में दो एंगल्स इक्वल है तो उनके बीच का जो साइड है वो इक्वल होना चाहिए। अब अपन इसको लेते हैं, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल है, ठीक है, सॉरी मतलब ये वाला एंगल इससे इक्वल है, ये वाला एंगल इससे इक्वल है, ठीक है, ये दोनों एंगल, आ, आपस में कॉन्ग्रेंट है, तो इनके बीच का जो साइड है वो इक्वल होना चाहिए था, ठीक है। इसके बीच का साइड ये है पी क्यू, तो पी क्यू किसके इक्वल है, वो तो बी सी के इक्वल है, ठीक है, यानी कि वो इस, इन दोनों एंगल के बाहर जा रहा है, ठीक है। और दूसरा साइड भी अगर ले लोगे, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल अगर इक्वल होता, ठीक है, ये वाला एंगल इसके इक्वल है, ये वाला एंगल इसके इक्वल है, तो ये जो बेस लाइन है ये आपस में इक्वल होने चाहिए थे, ठीक है, दोनों एंगल के बीच का जो साइड है वो इक्वल होना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर बी सी जो है क्यू आर के इक्वल नहीं है, बी सी पी क्यू के इक्वल है, ठीक है, इसलिए ये वाला भी अप्लाई नहीं होता है। तीसरा बच जाता है हमारे पास, चौथा बच जाता है हमारे पास आर एच एस, जो कि सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल पे के ऊपर एप्लीकेबल है, और यहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल हमारे पास है ही नहीं। इसका मतलब ये भी रूल फॉलो नहीं हो रहा है, सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, तो दोनों ट्रायंगल आपस में आप लिख सकते हो therefore triangle A B C is not congruent to triangle P Q R. ये रीज़न आप शो कर सकते हो वहाँ पर, ठीक है। तो ये हो गया एक्सरसाइज 7.2 का एट्थ क्वेश्चन।